जितने भी dd free dish के ग्राहक हैं उनमें से अगर कोई सेटअप बॉक्स लेने जाता है तो मोस्टली यूज़र्स MPEG 2 box ही परचेज करते हैं। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि MPEG 2 box आपको तीन सौ रुपये से पाँच सौ रुपये तक का मिल जाता है और जबकि MPEG 4 box आपको थोड़ा सा कॉस्टली देखने को मिलता है। यही बड़ा रीज़न है कि MPEG 2 यूज़र्स की संख्या सबसे ज़्यादा है, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि MPEG 4 box आने वाले समय की टेक्नोलॉजी है। अगर आप नया सेटअप बॉक्स लेना चाहते हैं तो MPEG 4 box लीजिए। आज मैं आपके सामने एक नया सेटअप बॉक्स लेकर आया हूँ जो कि MPEG 4 boxes में सबसे सस्ता सेटअप बॉक्स है। फुल एचडी क्वालिटी में आपको ये सेटअप बॉक्स मिल जाता है। इससे सस्ता और कोई भी MPEG 4 box नहीं मिलेगा। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। ये है हमारा रिपल कंपनी का MPEG 4 full HD 1080 pixel का सेटअप बॉक्स, जहां पर आपको सभी फीचर्स इस प्रकार मिल जाएंगे। 5000 चैनल्स की कैपेसिटी है, 3G supported है, MPEG 4 है। यहाँ वाईफाई और यूट्यूब यूज़ कर सकते हैं। इसका मॉडल नंबर है LR55। अगर यहाँ पर हम इसकी कंप्लीट डिटेल देखें तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और साथ ही साथ यहाँ पर आपको पता भी चलेगा कि USB adapter कौन सा यूज़ करना है, RT 5370 जो कि यूनिवर्सल है। तो अब देख लेते हैं, इस साइड में आपको देखने को मिलेगा इसका प्राइस और यहाँ पर है इसका एड्रेस जो कि मेड इन इंडिया है। यहाँ आप इनकी वेबसाइट पर भी विजिट करके देख सकते हैं और इसका जो प्राइस लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ है, यहाँ पर चौदह सौ रुपीज़ लिखा हुआ है, लेकिन ये बहुत ही सस्ता है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमें इस प्रकार ओपनिंग देखने को मिलेगी और साइड में है ये ऑडियो वीडियो केबल, ये है सेटअप बॉक्स, रिमोट और ये यूज़र मैनुअल। तो इस बॉक्स के साथ हमें ये चार चीज़ें मिलती हैं, setup box, remote, audio video cable और बुकलेट, जिसमें आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी गई है। यहाँ पर आप इसकी कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं, सभी चीज़ें। अगर आपको कोई चीज़ MPEG 4 से रिलेटेड नहीं आती तो इस मैनुअल के साथ आप सीख सकते हैं। यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी गई है। जो यहाँ पर रिमोट है, रिमोट आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है। जो इसके बटन है वो काफ़ी सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छे से वर्क करते हैं। नॉर्मली आप यूज़ करते हैं जो भी रिमोट, उसके बटन थोड़े हार्ड होते हैं, लेकिन यहाँ पर इनके जो बटन है वो काफ़ी सॉफ्ट है, स्मूथ है। फिर है सेटअप बॉक्स। सेटअप बॉक्स इस प्रकार हमें देखने को मिलता है, फुल्ली प्लास्टिक बॉडी और फ्रंट पैनल आपको इस प्रकार मिलेगा। काफ़ी बड़ी एलसीडी डिस्प्ले है यहाँ पर और मेनू का बटन भी दिया हुआ है, ओके का बटन है, चैनल प्लस माइनस और वॉल्यूम प्लस माइनस, यहाँ ऑन ऑफ का बटन है, साथ ही USB पोर्ट और कंपनी का लोगो। इस प्रकार का लुक है।
और साइड में इस प्रकार का वेंटिलेशन, और बैक में आप देखेंगे कि तो L N B in, U S B, H D M I cable और ऑडियो वीडियो। यहाँ पर जो एडेप्टर है वो इनबिल्ट है। पावर सप्लाई के लिए अंदर ही सिस्टम दिया हुआ है। अब इसको देख लेते हैं हम स्टार्ट करके कि किस प्रकार का हमें लुक देखने को मिलता है। यहाँ पर अब हम इसे सप्लाई दे देते हैं। इसकी जो पैनल है देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी बड़ा है और इस प्रकार का आपको इंटरफेस मिलेगा रिपल कंपनी का। और ये डी डी फ्री डिश के चैनल हमें स्टार्टिंग में देखने को मिलते हैं। यहाँ देख सकते हैं कितना बड़ा पैनल आपको दिया हुआ है। अब देख लेते हैं हमें यहाँ पर किस प्रकार का लुक मिलता है। तो चैनल की लिस्ट हमें इस प्रकार मिलती है, वाकई में काफ़ी स्मूथ है। और अगर हम सैटेलाइट देखें तो सैटेलाइट का बटन है यहाँ पर ऑटो स्कैन का। यहाँ पर जो हमें स्कैनिंग का जैसे कि देख सकते हैं ऑटो स्कैन का बटन दिया हुआ है, उसी से हम सैटेलाइट को सिलेक्ट कर सकते हैं। सैटेलाइट की लिस्ट आपको इस प्रकार देखने को मिलेगी और डायरेक्ट ऑटो स्कैन का बटन प्रेस करते ही आपको इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। चलिए मेनू का बटन प्रेस करके देखते हैं किस प्रकार का इंटरफेस है। तो यहाँ पर मेनू इस प्रकार मिलेगा आपको। सबसे पहले चैनल लिस्ट में टीवी चैनल लिस्ट है, रेडियो, टाइमर, डिलीट ऑल का बटन, और फिर है मीडिया सेंटर में जहाँ पर आप अपनी पेन ड्राइव से कोई भी वीडियो या म्यूजिक प्ले करके देख सकते हैं। उसके बाद है नेटवर्क। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन इनमें से वाईफाई और थ्री जी दो का ऑप्शन ही यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि लैन का ऑप्शन दिया नहीं है। लैन का सॉफ्टवेयर के अंदर इंक्लूड मिलेगा, लेकिन सेट टॉप बॉक्स में इस प्रकार का ऑप्शन नहीं है। साथ ही साथ ऑनलाइन मूवी ऐप है, याहू न्यूज़, वेदर फोरकास्ट, इनको तभी ओपन किया जा सकता है जब हम इनको अपने वाईफाई से कनेक्ट कर लेंगे। चलिए मैं एक बार वाईफाई से भी कनेक्ट करके देख लेता हूँ। जैसे ही आप वाईफाई से कनेक्ट कर लेंगे तो इस प्रकार आपके ये ऑप्शन स्टार्ट हो जाएंगे। ऑनलाइन मूवी एप्लीकेशन में जाएंगे तो तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, यूट्यूब है, हॉटस्टार है, महाराष्ट्र मीडिया है। अब इनको ओके करके देखते हैं। यहाँ पर ये ओपन हो चुके हैं और आप मीडिया वगैरह देख सकते हैं। और साथ ही साथ इसी में ही आप यूट्यूब भी चला सकते हैं। मोस्ट पॉपुलर पर हमने क्लिक किया तो इस प्रकार ये वीडियो चलने लगी। और अगर हम अपने इंडिया का कंट्री सिलेक्ट करें, इंडिया की कंट्री सिलेक्ट करने के बाद देखते हैं, मोस्ट पॉपुलर में जाते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं हमारी ये वीडियो चलने लगी है। हमारी ये लिस्ट आ चुकी है और अगर हम यहाँ प्ले करना चाहें तो प्ले भी हो गया है।
तो इस सेटअप बॉक्स में आप यूट्यूब का आनंद ले सकते हैं। फिर बात करते हैं हॉटस्टार की। चलिए हॉटस्टार भी एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर कैटेगरी में जाते हैं। यहाँ पर हमें डाटा एरर का ऑप्शन देखने को मिला, यानी हॉटस्टार वर्क नहीं कर रही है। देखते हैं इसको बाद में कि काम करेगी कि नहीं करेगी। फिर है यूट्यूब। यूट्यूब और महाराष्ट्र मीडिया दोनों सेम ही हैं। यहाँ पर दोनों का वर्क भी सेम देखने को मिलेगा, देख सकते हैं यहाँ पर। और फिर बात करते हैं याहू न्यूज़ की। यहाँ पर न्यूज़ आप देख सकते हैं, यूएस की, वर्ल्ड की, पॉलिटिक्स, बिजनेस, इस प्रकार न्यूज़ अपडेट मिलती रहती है। अब अगला फंक्शन है वेदर फोरकास्ट। यहाँ पर अपना सेटिंग कर सकते हैं, वेदर की रिपोर्ट देख सकते हैं। और बाकी है अगला है सिस्टम। सिस्टम में आपको लैंग्वेज इस प्रकार मिलेंगी। और फिर है एवी सेटिंग और local time setting, parental lock, OSD setting, favourite. तो फेवरेट लिस्ट भी आप यहाँ तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर इस प्रकार आपको 16 लिस्ट मिलेंगी, तो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार लिस्ट भी बना सकते हैं, मूवीज़, न्यूज़, म्यूजिक, स्पोर्ट्स, इस प्रकार। तो फिर बात करते हैं अगले ऑप्शन की, इंस्टॉलेशन। इंस्टॉलेशन में सबसे मेन इंस्टॉलेशन है, जहाँ पर आप अपने सैटेलाइट को सिलेक्ट करके स्कैन करेंगे। तो यहाँ पर ये बहुत सारे सैटेलाइट मिल जाते हैं, लेकिन हमारे काम का केवल dd free dish है। यहाँ से आप इसको स्कैन कर सकते हैं। और अगर आपको ट्रांसपोंडर ऐड करना है या कुछ और करना है तो अपने रिमोट से ऑटो स्कैन का बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार ट्रांसपोंडर भी देखने को मिल जाएंगे। सैटेलाइट का बटन है, नीचे आप लिस्ट में देखेंगे सेट का बटन है ट्रांसपोंडर पर जाने के लिए, और सैटेलाइट का बटन है हमारा रिमोट में ऑटो स्कैन का। तो इस प्रकार आप यूज़ कर सकते हैं। फिर है हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी हुई है। इंफॉर्मेशन में आपको पता चलेगा कि ये दिसंबर 2020 का सॉफ्टवेयर है। उसके बाद है फैक्ट्री सेटिंग, USB अपग्रेड कर सकते हैं, बैकअप बना सकते हैं, गेम खेल सकते हैं। तो ये है मेनू। यहाँ पर आपको रिमोट में भी काफ़ी अच्छी फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ईपीजी का बटन आपको ऊपर दिया हुआ है, फेवरेट है, रिकॉल है और प्ले पॉज का भी बटन यहाँ बड़ा दिया हुआ है। तो यहाँ इस प्रकार के बटन आपको मिल जाएंगे। रिकॉर्डिंग का है, रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और इस प्रकार आपको मेनू का बटन मिलेगा। और यहाँ पर रेड, ब्लू, ग्रीन और येलो बटन, आई का बटन है इंफॉर्मेशन के लिए, ऑटो स्कैन का बटन है सैटेलाइट के लिए। ऑटो स्कैन का बटन प्रेस करने पर आपको डायरेक्ट ऑटो स्कैन का भी ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप ईपीजी देखना चाहते हैं तो इस प्रकार आपको ईपीजी देखने को मिलेगी, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। तो अगर आपकी मार्केट में lripl कंपनी का ये सेटअप बॉक्स मिलता है तो आप परचेज कर सकते हैं। सबसे सस्ता यही बॉक्स है। इसके साथ साथ डिलोस का है। अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि डिलोस का बॉक्स लेना चाहिए या lripl कंपनी का। तो वीडियो में आज की इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।